नमस्कार साथियों, सबसे पहले आपको कठिन शब्दों की प्रैक्टिस करनी है, उसके बाद इन शब्दों को लिखने हैं। मैं पहले आपको कठिन शब्द बोल रहा हूं। यस, स्टार्ट। अजस्त्र, सुसुप्त, कूड़े करकट, आदर्शवादी, उदयपुर, भीलवाड़ा, बांसवाड़ा, झालावाड़, सिरोही, क्विंटल, ऊर्जा शक्ति, सत्य प्रवृत्ति, हिचकिचाएं, शक्तिपुंज, चित्तौड़गढ़, राजसमंद, डूंगरपुर, बूंदी, संकुल और उत्पादकता। पाँच सेकंड बाद ट्रायल DICTATION स्टार्ट होगी। यस, स्टार्ट। उत्पादक क्षेत्र राज्य में सन 2010-2011 में ग्यारह सौ तैंतालीस हजार हेक्टेयर भूमि पर मक्का की फसल बोई गई। विराम। राजस्थान में मक्का के अंतर्गत कुल भूभाग का पंद्रह प्रतिशत एक पॉइंट अड़तीस लाख हेक्टेयर सिंचित है तथा पिचासी प्रतिशत भूभाग मानसून वर्षा पर निर्भर है, किंतु ग्यारह पॉइंट चार लाख हेक्टेयर भूभाग पर मक्का की फसल होती है। विराम। देश के कुल मक्का के उत्पादन का एक बटा आठ भाग राजस्थान से ही होता है। विराम। राज्य के प्रमुख उत्पादक जिले उदयपुर, चित्तौड़गढ़, भीलवाड़ा, राजसमंद, बांसवाड़ा, डूंगरपुर, झालावाड़, बूंदी, कोटा, अजमेर, जयपुर, Alwar, पाली, सिरोही तथा टोंक हैं। विराम। बनास, माही, ढुंढ, मोरेल, बिड़ व बेसिनों में मक्का होती है। विराम। माही कंचन संकुल किस्म पिचहत्तर से अस्सी दिनों में ही पककर तैयार हो जाती है तथा तीस क्विंटल प्रति हेक्टेयर की दर से पैदा होती है। विराम। यह उत्पादकता संकुल एवं स्थानीय किस्म किरण से क्रमशः बारह पॉइंट इकतालीस एवं उन्नीस पॉइंट बत्तीस प्रतिशत अधिक है। विराम। इसी प्रकार माही धवल किस्म भी पचानवे से सौ दिनों में पककर तैयार हो जाती है। विराम। इसकी उत्पादकता 35 से 44 क्विंटल प्रति हेक्टेयर होती है। विराम। मेन DICTATION 10 सेकंड बाद स्टार्ट होगी। Yes, start. हमारे भीतर अजस्त्र ऊर्जा शक्ति छिपी पड़ी है, जिसे न तो हम पहचान पाते हैं और न ही उसका समुचित उपयोग कर पाते हैं। विराम। जिस तरह एक छोटे से बीज में एक बड़ा वृक्ष बनने की क्षमता सुसुप्त रूप में होती है और यदि उसे उपयुक्त परिस्थिति, वातावरण व पोषण मिलता है तो वह अपने असली रूप में विकसित होने लगता है। विराम। ठीक उसी तरह हर मनुष्य के अंदर कई तरह की संभावनाएँ मौजूद हैं, लेकिन उपयुक्त परिस्थिति, वातावरण व पोषण न मिल पाने के कारण मनुष्य स्वयं के अंदर निहित क्षमताओं को उजागर नहीं कर पाता। विराम। यदि मनुष्य अपनी इन क्षमताओं का उपयोग करना सीख ले तो ही वह स्वयं के अंदर निहित असीमित क्षमताओं से परिचित हो सकता है। विराम। पैरा। यह सही है कि बड़े कामों को बड़े शक्ति केंद्र ही संपन्न कर सकते हैं विराम। दलदल में फंसे हाथी को बलवान हाथी ही खींच पाते हैं विराम। पटरी पर उतरे इंजन को ताकतवर क्रेन ही उठाकर सही जगह रख पाती है विराम। आज संसार की समस्याओं को हल करने के लिए ऐसी ही प्रखर प्रतिभाओं की ज़रूरत है जो शक्तिपुंज हो, ताकि आदर्शवादियों में उमंग उभरे, वे एक सूत्र में बंधे अनीति के खिलाफ सत्य प्रवृत्ति का मोर्चा तैयार हो विराम। यह समय की आवश्यकता है, लेकिन आज समस्या यह है कि प्रतिभाएं अपनी शक्ति को कमतर आंकती है विराम। वे स्वयं के बजाय परिस्थिति को दोष देती नजर आ रही है विराम। दरअसल कमी संसार में नहीं, हमारी सोच में है, क्योंकि हम चाहें तो बिगड़े हालात में भी अपना काम बना लें विराम। यह सिर्फ मनुष्य की इच्छा पर है कि वह अपने आप को दुर्गति के गर्त में धकेले या प्रगति के शिखर पर निर्बाध गति से आगे बढ़ता जाए विराम। पैरा। छोटे से परमाणु में भी अजस्त्र शक्ति भरी होती है विराम। यदि उसके विस्फोट का सुनियोजन किया जा सके तो प्रतीत होगा कि कुछ न दिखने वाले में सब कुछ स्तर की शक्ति थी विराम। इसी प्रकार अपनी शक्ति को सीमित नहीं समझना चाहिए विराम। जिनके दिल में कुछ कर गुजरने के अरमान ताना बाना बुनते रहते हैं, ये ऐसे बड़े कारनामे कर दिखाते हैं जिनके बारे में उनके साथी भी कल्पना नहीं कर सकते थे विराम। बाह्य दृष्टि में वे आम आदमी ही नजर आते हैं विराम, पर आम आदमी से उनमें जो अंतर है उसकी रचना किसी दूसरे ने नहीं, खुद उन्होंने ही की होती है विराम। हिम्मत बढ़ाना, साहस जुटाना, पराक्रम दिखाना और जो अनुचित है उससे लड़ पड़ने में ऐसा कुछ भी नहीं है जिसे असंभव तो क्या कठिन भी माना जा सके विराम। प्रगति भीतर ही आरंभ होती है, बाहर तो उसका परिणाम नजर आता है विराम पैरा। मनुष्य अपनी क्षमताओं का शत प्रतिशत उपयोग नहीं करता विराम। यदि आत्मनिर्माण में जुटा जा सके, बुरी आदतों को कूड़े करकट की तरह समेटकर बाहर फेंका जा सके, दृष्टिकोण में मानवीय गरिमा के अनुरूप मान्यताएं आ सकें तो हर संभव कही जाने वाली चीज़ संभव है विराम पैरा। सफलता हासिल करने के लिए दूसरों की मनुहार की ज़रूरत नहीं विराम। यदि व्यक्ति अपनी समझ को तेज करता चले, क्रमशः अधिक बड़ी जिम्मेदारी उठाता चले और उसे पूरा करता चले तो समझना चाहिए कि इसी विकसित प्रबंध शक्ति के बल पर वह जहां भी रहेगा सरताज बनकर रहेगा विराम। यही सबसे बड़ी देवी विभूति है जो व्यक्ति को साधारण से असाधारण बनाती है विराम पैरा। शक्तियां व क्षमताएं हर व्यक्ति के भीतर मौजूद हैं, मात्र कमी इतनी है कि व्यक्ति उन्हें पहचान नहीं पाता, समझ नहीं पाता और न ही उनका उपयोग कर पाता है विराम। इन्हें पहचानने का एक ही तरीका है कि हम छोटी छोटी जिम्मेदारियां लें और उन्हें पूरा करें, फिर धीरे धीरे बड़ी जिम्मेदारियां लें विराम। कठिन कार्यों को करने में हिचकिचाएं नहीं, सफल या असफल होने से डरे नहीं विराम। जो द्वंद्व में रहते हैं, वे आगे नहीं बढ़ पाते विराम। दरअसल हम अपनी कीमत ही नहीं समझ पाते और सदैव स्वयं में कमियां खामियां देखते ढूंढते रहते हैं। यह नहीं देख पाते कि इन कमियों के बावजूद हमारे अंदर क्या खूबी है और।